दोस्तों जय पार्वती पुत्र श्री गजानंद गणेश जी, जय मां काली। दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करते हैं। हमारे इस झेलनी पड़ सकती है। जी हाँ दोस्तों, जब आप लोग इनकी सच्चाई जानेंगे तो आपके भी आंखों से आंसुओं की धारा निकलने लगेंगे। जी हाँ मित्रों, आने वाले अगले 24 घंटे के भीतर जिंदगी में इतना बड़ा मुसीबत का पहाड़ टूटने वाला है जो सभी को एकदम से हैरान कर देंगे। अचानक से जिंदगी में ऐसा दुखों का लहर छाने वाला है जो कभी किसी लोगों ने नहीं सोचा होगा। तो मित्रों एक एक कदम सावधान से रहना पड़ेगा, नहीं तो एक छोटी सी और सावधानी के कारण आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा मुसीबत दस्तक दे सकता है और इस मुसीबत के कारण आपकी जीवन में दुखों का बारिश भी हो सकता है। तो ऐसे में सावधान तो रहने की बहुत ही बहुत आवश्यकता है होंगे। जी हाँ मित्रों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि हम आप सभी को ना ही डराना चाहते हैं और ना ही मित्रों हम आप सभी को किसी प्रकार का तकलीफ पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। दोस्तों आप लोग हमारी बातों को बिल्कुल भी बुरा मत मानना, क्योंकि मित्रों हमारा काम है कि आपको आपके जीवन में आने वाली एक एक संकट से बचना। आपके जीवन में कौन सी मुसीबत कब आ सकती है, उस मुसीबत की पहचान हम आप लोगों को करने का प्रयास करते हैं। तो मित्रों हमारी बातों को आप लोग बिल्कुल भी नज़रअंदाज मत करना, क्योंकि हम आपको जो बातें बताने वाले हैं या फिर जो बता रहे हैं वह आपकी कुंडली के ग्रह गोचर के अनुसार बता रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि जीवन में कब कौन सी मुसीबत आ जाए या कोई कह नहीं सकता है। जी हाँ, इसीलिए हम आप सभी को सावधान करने का प्रयास कर रहे हैं ताकि आप लोग आने वाले भविष्य में आने वाले कल के दिन में किसी भी मुसीबत में ना फंसे और ना ही आपको अपने जीवन में किसी प्रकार की समस्या का सामना करना पड़े। दोस्तों जीवन में हर व्यक्ति खुशी रहना चाहते हैं, कोई व्यक्ति जीवन में दुखी नहीं रहना चाहते हैं, लेकिन हालात और समय के कारण व्यक्ति जीवन में दुखी हो जाते हैं और जीवन में उन्हें दुख भी झेलना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन अगर लोग वक्त रहते समय रहते सावधान हो जाते हैं तो जीवन में उन्हें कोई कष्ट नहीं झेलना पड़ता है। तो ऐसे में ही आप सभी को आने वाले या 24 घंटे तक सावधान रहने की बहुत ही बहुत आवश्यकता होगी। आपको एक एक कदम बहुत ही संभल संभल कर आगे बढ़ना होगा, क्योंकि मित्रों आपका जीवन में आपका कुछ अपना लोग हैं जो आपके पीछे पड़े हुए हैं, आपके जीवन में बहुत बड़ी गड्ढे में धकने का प्रयास कर रहे हैं, आपके जीवन में बड़ी सी बड़ी समस्या में पहुंचाने का साजिश रच रहे हैं। तो ऐसे में आपको उन्हें व्यक्तियों से दूरी रहने की आवश्यकता होगी और या कुछ गलतियां हैं जिन्हें आपको यह 24 घंटे तक करने से बचना होगा। मित्रों अगर आप लोग ऐसी गलतियां करने से खुद को रोक लेंगे तो आपकी पूरी किस्मत और आपका पूरा जीवन संसार खुशियों में में भर जाएगा, क्योंकि अगले 24 घंटे के भीतर स्वयं विघ्नहर्ता गणेश जी की।
कृपा दृष्टि भी आप सभी के ऊपर रहने वाली है और उनकी कृपा से आपके जीवन के सारे तकलीफ भी दूर हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि दोस्तों जीवन में कभी-कभी हम ऐसे कुछ गलतियां कर बैठते हैं जो ईश्वर भी हमें माफ़ नहीं करता है और हमारे साथ ऐसा अनहोनी घटना घट जाती है जो हमें जीवन भर रोना पड़ता है, जीवन भर हमें तकलीफ का सामना करना पड़ता है। तो ऐसे में हमारी बातों को आप लोग बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, क्योंकि दोस्तों यह आपकी जिंदगी और मौत का सवाल है। तो बात को गंभीरता से आप लीजिएगा, क्योंकि जीवन में संकट बहुत बड़ा मंडरा रहा है और आपके पास समय बहुत कम बचा है, इसलिए आप सभी को संभल संभल कर रहना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि आने वाले अगले 24 घंटे के भीतर आपकी एक सावधानी आपकी जिंदगी को बदल सकती है, लेकिन आपकी वही एक असावधानी आपकी जिंदगी को बर्बाद भी कर सकती है। तो ऐसे में फैसला आपके हाथों में है कि आपको करना क्या है। जी हाँ दोस्तों, कौन से सही कदम आप सभी को बढ़ाना है तो कौन से गलत कदम बढ़ाने से आप सभी को बचाना है। दोस्तों आगे हम आपको इस वीडियो में सारी की सारी जानकारियां बताने वाले हैं कि आने वाला या 24 घंटे के समय अंतराल में आप सभी को अपने जीवन काल में कौन-कौन से गलतियां करने से बचना होगा, किन-किन बातों का आप सभी को ख्याल रखना होगा, कौन से क्षेत्र में कौन से कार्य आप सभी को करना है, साथ ही जीवन में कौन सा सही कदम आपको उठना है और यहाँ तक कि जीवन में आपको किस-किस क्षेत्र में लाभ मिलेंगे, शुभ फलों की प्राप्ति आपको होने वाली है, कौन सी खुशियां भी आपको 24 घंटे के भीतर भगवान गणेश जी देने वाले हैं और कौन से कार्यों में आप लोगों को सफलता भी मिलने वाली है। आपका करियर, कारोबार, बिजनेस, व्यापार, नौकरी, आर्थिक स्थिति एवं विद्यार्थियों के लिए समय भी कैसा रहने वाला है। दोस्तों आपको भी एक जानकारियां हम इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो आप सभी लोग दिल थामकर हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहे। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले पार्वती पुत्र श्री गजानंद गणेश जी के जितने भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें, साथ था कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से और हृदय भावना के साथ लिखें जय श्री गणेश जी। आपके सारे के सारे मनोकामनाएं पूर्ण होंगे और आपके जीवन के सारे दुख भी दूर हो जाएंगे। तो कमेंट में लिखना बिल्कुल भी आप लोग ना भूले। तो चलिए अब जानते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं कि जन्म दूसरे ने दिया, नाम भी दूसरे ने ही दिया, शिक्षा दूसरे ने दिया और रिश्ता भी दूसरे से जुड़ा, काम करना भी दूसरे ने सिखाया, अंत में शमशान भी दूसरे ले जाएंगे। तुम्हारा इन संसार में क्या है जो चीज पर तुम घमंड करते हो? अगर जिंदगी में आज खुशियां हैं तो उन्हें बेकार कर रहे हो, बस पैसा कमाने का आपके अंदर जुनून भरा है। तो दोस्तों हमें लालच भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस जीवन में उतना ही हमें भगवान देता है जितना हमारे लिए अच्छा होता है। हाँ, यह बात सत्य है कि सहारे इंसान को खोखला कर देता है और उम्मीदें कमजोर कर देती हैं। अपनी ताकत के बल पर जीना शुरू कीजिए। आपका खुद से अच्छा साथी और हमदर्द कोई नहीं हो सकता है। आप चाहेंगे तो इस दुनिया की हर जगह मालिक बन जाएंगे, लेकिन दोस्तों जो लोग बस सोचते रहता है और वह जिंदगी में आगे तक नहीं बढ़ता है तो उनका एक भी ख्वाहिश पूरा नहीं होता है। और अब आने वाले अगले 24 घंटे में भगवान गणेश जी आपको यही बताने का प्रयास कर रहे हैं कि मेरे प्यारे दोस्तों, घटना बहुत बड़ी होने वाला है और अब से आपको सावधान अधिक से ज्यादा रहना पड़ेगा, नहीं तो दूर दूर तक चक्कर लगाना पड़ सकता है। यूं कहे तो यह दुख और कष्ट आप झेल नहीं पाओगे। इसके उपरांत आपके लिए यह एक कार्य जो कि दोस्तों धन दौलत और नाम कमाने के लिए आपके जीवन में दस्तक देने वाला है। सकारात्मक विचार आपके लिए काफी ज्यादा लाभदायक लेकर आएगा। सभी क्षेत्रों में अच्छा प्रदर्शन भी देखने को मिल सकता है। हर एक निजी काम में या फिर बहुत बड़ा जिम्मेदारियां पर धैर्य रखना पड़ेगा, नहीं तो दोस्तों आपकी वाणी से लोगों के अंदर दुश्मनी पैदा हो सकता है और आपके घर में संकट भी आ सकता है। आने वाले अगले 24 घंटे में दो मित्र आपकी खुशियों का कारण बनेगा, आपकी जिंदगी को बड़ी ही खतरों से बचाने वाला है। और यह एक हादसा जो कि दोस्तों आपका प्राण भी लेना चाहता था, लेकिन आपने बहुत ही अच्छा जीवन साथी एवं मित्र चुना है। इस दुनिया में सारे व्यक्ति एक जैसे नहीं होता है, किसी के दिल में तो बस खोट रहता है, वह हर हमेशा की के खुशी को देखकर घुटन करना शुरू कर देता है और दोस्तों वह इंसान के पीछे लग जाता है जिनके नज़र में पड़ जाता है। लेकिन वैसे इंसान का अब हमारे भगवान गणेश जी इस संसार में रहने नहीं देंगे, उनको अपने कर मोकासजा मिलने वाला है। अगर मेरे प्यारे दोस्तों आप लोग कोई बड़ा जमीन जायदाद खरीदना चाहते थे तो आज परिवार के सहायता से आपका वह काम आसानी से पूरा हो जाएगा, लेकिन आपके घर में किसी सदस्य की हालत थोड़ी खराब हो सकती है और उनसे आपको काफी ज्यादा चिंता हो सकता है। यूं कहे तो आप लोग अपना होश भी खोने वाले हो, तो दोस्तों सावधान हो जाओ, क्योंकि सारा काम आपके ही हाथ में है। तो जल्दी अपने आप को टूटने मत देना। प्रेम जीवन अगर आप लोग जीने का शुरुआत कर रहे हो और दोस्तों आपको विश्वास नहीं हो रहा है, अपने प्रेमी के साथ आपका मतभेद हो चुका है, फिर आप यह बड़ा फैसला लेना चाहते हो तो दोस्तों अपने परिवार का एक बार सलाह अवश्य ले। आने वाले अगले 24 घंटे में आपके अंदर भाईचारा की भावनाएं जगने वाला है।
जो लोग अपने परिवार से अलग हो चुके थे और दोस्तों घर में परेशानियों का द्वार पड़ गया था गलतफहमी की वजह से और दुश्मन के कारण से अपने आप को दुश्मनी में आपने क्या क्या कर दिया था, तो दोस्तों अब वह गलती सुधारने का वक्त आ चुका है और अपने भाइयों से फिर से आपको सहायता और मदद अधिक से ज्यादा मिलने वाला है। देखिए, यह बात को तो सभी जानते हैं कि हमारे ऊपर कब विपत्ति आ जाए इस बात की कोई गारंटी नहीं होती है, इसीलिए हमें कदम में संभालना बहुत ही ज़रूरी होता है और भगवान हमें यही चेतावनी हर हमेशा देते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग तो इन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं, तभी तो समस्या उनके जीवन में अधिक से ज़्यादा उत्पन्न होने लगता है और कारोबार के मामले में उन्हें सफलता के जगह असफलता ही मिलना शुरू हो जाता है। तो ज़रूरी बात यह यह है कि मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपने मामलों में किसी और को पढ़ने ना दें और गति में आप लोग आज वृद्धि भी लाने का कोशिश करेंगे। अगर धन आपने बहुत ज़्यादा उधार लिया था और किसी काम में उनका इस्तेमाल किया था तो आज आप उनका कर्ज भी चुकाने में सफल रहेंगे, उतना भी मुश्किल नहीं होगा, लेकिन दोस्तों मेहनत करना पड़ेगा। भाई वह बहनों से चल रही थोड़ी खुशियां में नजर लगेगी तो उन्हें अंत करने के लिए अपने मन को संभालना पड़ेगा। आज भी बिजनेस आपके बड़े नाम कमाने वाले हैं। संबंधित रूप से अगर देखा जाए तो आपने पिछले समय में किसी अच्छे व्यक्ति के सलाह मशहूर से कोई काम में आगे बढ़ा था तो उनमें आज बेहतरीन फल मिल सकता है। पिताजी से जो आपने वादा किया था वह भी पूरा कर देंगे। और दोस्तों, इस दुनिया का हीरो वही होता है जो अपने माता-पिता का ध्यान रखना है। अगर मिश्रित रूप से देखा जाए तो अगले 24 घंटे आपके लिए फलदायक रहने वाला है। आप अपनी मीठी मीठी बातें से सबके मन में उत्साह भरने वाले हो। अपनों से ज्यादा तालमेल किसी दूसरों के लिए आप लोग बनाए रखेंगे और हर वक्त किसी का मदद भी करने के लिए आगे ही जाएंगे। इस कारण से दोस्तों उनका असली फल भी आपको जल्द ही मिलने लगेगा, लेकिन हुनर बनाए रखें नहीं तो बहुत बुरी घटना भी होने का कुंडली में संकेत दिखाई दे रहा है। संतान की ओर से कोई ज्यादा विशेष आपको ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो गलत काम में अगर चले जाएंगे तो अक्सर वह परेशानी घर में में ही दस्तक देने लगेगा। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बताना चाहेंगे कि मांगलिक कार्यक्रम करने का मौका आप लोग ढूंढ रहे थे और व्यापार में नई दुकान खोलने का प्रयास भी कर रहे थे, जिसे उनमें आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ भी होना दिखाई दे रहा था। तो दोस्तों खुशी की बात यह है कि बहुत दिनों इंतजार करने के बाद वह दिन आपके लिए आ चुका है और योजनाएं कामों की ओर बढ़ने वाला है। जी हाँ।